स्टूडेंट, Jeet IAS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। आज हमारा जो उत्तराखंड का जो हमारा मेंस का जो टॉपिक चल रहा है, इससे थोड़ा सा हटके हम बात करेंगे। हमारे उत्तराखंड के जन आंदोलन चल रहे थे, तो उत्तराखंड के जन आंदोलन से हटकर जो है हम यहाँ पर आज जो है एक प्रीवियस आया हुआ जो क्वेश्चन है हमारा उसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि हमने जो टारगेट बनाया हुआ है कि हमने जो टॉपिक वाइज तो करना ही है, इसके साथ साथ प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन हमारे आए हैं उनको भी हम सॉल्व कर हमने करना है। तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, क्योंकि हमारे जन आंदोलन लगातार चलते हुए आ रहे थे और इसके अलावा जो है हमारे जो राष्ट्रीय आंदोलन है, राष्ट्रीय आंदोलनों से रिलेटेड हमारे टॉपिक चल रहे थे, तो सेम लगभग लगभग एक से हमारे टॉपिक हो रहे थे। तो आज टॉपिक से थोड़ा सा हटकर जो है हम प्रीवियस ईयर का एक क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन आया था प्रीवियस ईयर में, क्वेश्चन बताती हूँ मैं आपके पास, मेरे पास क्वेश्चन रखा हुआ है। क्वेश्चन था आपका, रम्माण के विषय में आप क्या जानते हैं, ठीक है, what do you know about Ramman. तो ये आपका क्वेश्चन आया था और ये question lower PCS, upper PCS, ये बहुत बार ही आपका क्वेश्चन आया है। अब ये क्वेश्चन देखिए, इंटरेस्टिंग बात है, ये क्वेश्चन आपका टिप्पणी में यानी कि आपका शॉर्ट नोट में भी आपका आता है, बड़े क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन में भी आपका ये क्वेश्चन आता है और इसका जो है फिफ्टी वर्ड्स वाला जो आपके क्वेश्चन होते हैं इनमें भी ये आपका क्वेश्चन आता है। तो रम्माण आपका इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ज़्यादा किसी मेहनत के जो है आपके सॉलिड मार्क्स हैं इसमें, जितने मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन होगा तो ये जो है आपको करना बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन पर हम जो है डिस्कस करते हैं। आपने प्री के बिहाफ पर इसको जो है पढ़ा होगा, लेकिन मेंस लिखने का थोड़ा तरीका आपका अलग है। तो आप इसमें देखेंगे कि कैसे हमने जो है इसे सॉल्व करना है। सबसे पहले जो है मेंस के लिए है कि कोई भी टॉपिक हमारा होगा तो सबसे पहले जो है उससे रिलेटेड हमें नॉलेज होनी चाहिए। तो पहले रम्माण उत्सव क्या है हम इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। आपने प्री में पढ़ा होगा कि रम्माण को जो है आपका 2009 में जो है यूनेस्को ने है सांस्कृतिक धरोहर की सूची में शामिल किया था। तो ये यहाँ के सलूर डूंगरी यानी चमोली डिस्ट्रिक्ट में होने वाला एक छोटा सा उत्सव जो है यूनेस्को तक कैसे पहुँच गया, ठीक है, तो इस पर हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जो है इस उत्सव में क्या क्या चीज़ें होती हैं और इसके क्या महत्व हैं हमारे, इन सारे पॉइंट पर हम डिस्कस करेंगे। इससे हमारे छोटे और बड़े दोनों टाइप के क्वेश्चन जो है सॉल्व हो जाएंगे। और निश्चित मानिए जिस तरीके से हमारा जो है पूरा सिलेबस आयोग ने दिया हुआ है, इसमें एक क्वेश्चन तो आपका रम्माण पे बनता ही बनता है, कंफर्म है कि ये क्वेश्चन आपका आना ही आना है, ठीक है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आज रम्माण, ठीक। रम्माण पहले है क्या, हम इस पर डिस्कस करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर डिस्प्ले किया हुआ है, तो ये रम्माण उत्सव का जो है कुछ पिक्चर्स हैं यहाँ पर। इसमें आपने देखा होगा कि आपको जो है यहाँ पर मिथिक चित्र आपको दिख रहा होगा, यानी कि आपका इमेजिनरी आपको चित्र दिख रहे होंगे। तो हैं तो ये इंसान ही, लेकिन ये क्या कर रहे हैं, ये मुखौटा लगाकर जो है यहाँ पर नाटक कर रहे हैं, ठीक है, ड्रामा कर रहे हैं। तो इसके बहुत इंटरेस्टिंग आपका ये उत्सव है, इस उत्सव के बारे में हम जानेंगे। फिर यहाँ पर एक डिस्प्ले किया हुआ मैंने फोटो, यहाँ पर एक झांकी है। तो रम्माण उत्सव की झांकी जो है आपकी, ये आपके गणतंत्रता दिवस की परेड पर जो है 2006 में जो है इसे गणतंत्रता दिवस की परेड में शामिल किया था और ये जो है आकर्षक का केंद्र, आकर्षण का केंद्र रहा हुआ था हमारा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Rock star ji good morning. आज पूनम नहीं आई, पूनम कहाँ है? अब देखिए कल आपका जो है रिजल्ट भी आउट हो गया है, तो कितने आपकी बनी है परसेंटेज ये बताइए, कितने मार्क्स आ रहे हैं आपके? आप तो कंफर्म था इसीलिए आपने जो है कॉन्फिडेंस थे आप। आवाज़ ठीक 92, वेरी गुड, 92.5 वेरी गुड। आप लोग को तो कॉन्फिडेंट थे ना, तभी तो आपने जो है पहले ही जो है कोर्स ले लिया था। और देखिए टाइम बहुत कम है, नवंबर में जो है मेंस की डेट भी दे दी है, तो इतने कम टाइम में जो है आपको इतना सारा कोर्स तैयार करना है, ये सबसे टास्क की चीज़ है आपके लिए। प्री में आपने बहुत पढ़ा होगा, लेकिन मेंस के आंसर राइटिंग का तरीका बिल्कुल अलग है, ये इस बीच आप देख ही रहे होंगे। तो बेटा अब जी जान से लग जाना है और इसमें जो है आपने पूरी मेहनत करनी है, ठीक है। तो चलिए हम आज का हमारा टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हमारा आशीर्वाद हमेशा आपके साथ रहेगा, बस आप इसी तरीके से लगन और मेहनत से जो है तैयारी करते रहिए। उत्तराखंड मैंने आपको बताया था कि आपकी नैया को पार भी लगा देगा और डुबा भी देगा, और सबसे कम एफर्ट में मार्क्स गेन करने वाला आपका जो सब्जेक्ट है उत्तराखंड है। कम मेहनत में जो है 400 मार्क्स कम नहीं होते हैं। तो बस आपने जो है रिलेटेड टॉपिक आपने पढ़ा ही है, बस मेंस के आंसर लिखने हैं। हाँ जी, आपने नंबर बेटा मैंने आपसे कहा था ना ऑफिस से ले लेना आप, ठीक है, ऑफिस से आज ले लेना आप, इस क्लास के बाद आप कॉल करना और ऑफिस से ले लेना, मैं ऑफिस में ही हूँ, ठीक है। चलिए रम्माण उत्सव को हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए रम्माण उत्सव है क्या, पहले हम इस पर डिस्कस करते हैं। तो देखिए रम्माण उत्सव की, चाहे हम रम्माण उत्सव की बात करें या उत्तराखंड के कई उत्सव हैं हमारे, ठीक है, चाहे हम आ, कई हमारे त्योहार हैं, कई मेले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए महाभारत काल से या फिर वैदिक पीरियड से ही जो है इनका जिक्र होते आ रहे हैं। लेकिन इसमें से हमारे उत्तराखंड में जो है कई विधाएं ऐसी हैं जो विलुप्त हो रही हैं। क्यों विलुप्त हो गई हैं? क्योंकि इनका प्रचार प्रसार नहीं हो पाया, ठीक है। कुछ के जो है हमारे पास स्क्रिप्ट नहीं लिखी हुई थी। ऐसे ही अभी रम्माण में भी आप स्टोरी सुनेंगे कि रम्माण उत्सव की भी जो है हमारी कोई स्क्रिप्ट ही नहीं थी, इसीलिए आज तक जो है हमें पता नहीं था कि रम्माण उत्सव है क्या। जब अब जाके जो है जब ये लिपिबद्ध हुआ तो इसे यूनेस्को ने भी जो है अपनी सूची में शामिल कर लिया। इसके बाद जो है इसका प्रचार प्रसार हो गया। तो इसका कहने का मतलब क्या है कि कई विद्वानों के जो है आपके कई मेहनत के बाद जो है हमें जो है जो विधाओं का जो है संरक्षण होता है, ठीक है। तो हमें भी मीन्स हमारे बिहाफ पर भी हमें चाहिए कि हमें इन विधाओं को संरक्षित करना है और इन्हें आगे बढ़ाना है, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखेंगे जैसे उत्तराखंड के कई उत्सव हैं, जैसे नंदा राजजात यात्रा है हमारी, इसे उत्तराखंड का जो है आपका हिमालय का महाकुंभ भी कहा जाता है। ये सबसे लंबी पैदल यात्रा है, ठीक है। इसके अलावा जो है बग्वाल मेला है आपका, बग्वाल मेला काफ़ी फेमस मेला है हमारा, ये बग्वाल मेला है। इसी तरीके से रम्बान उत्सव आप देखेंगे तो ये सारे जो हैं, ये जो हमारे जो ये उत्सव हैं, जैसे नंदा देवी की जो राजजात यात्रा है हमारी, या फिर देवी धुरा के बग्वाल हैं, तो पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही है। उत्तराखंड लोक संस्कृति से रूबरू कराने का जो है एक बहुत ही अच्छा तरीका है। साथ ही जो है कई वर्ष पुरानी सांस्कृतिक विरासत को जो है जीवित रखने में जो है ये उत्सव जो है आज हमारे लिए जो है एक बहुत बड़ा जो है हमें सहयोग देते हैं, ठीक है। तो ऐसी ही एक लोक जो संस्कृति है हमारी वो क्या है, रम्माण है। अब देखिए ये जो आपको टॉपिक दिया हुआ है, बहुत इस टॉपिक में जो है आपके जो वर्ड लिमिट है, कोई वर्ड लिमिट नहीं है इसमें, ठीक है। लेकिन आपको वर्ड लिमिट, आपको इसमें तीन तरीके के क्वेश्चन, इस रम्माण उत्सव में जो है आपको तीन तरीके के क्वेश्चन करने हैं। अगर आपका शॉर्ट नोट आ गया तो 25 वर्ड्स में आपको रम्माण उत्सव लिखना है। अगर आपका 50 वर्ड्स में आ गया तो तब आपको रम्माण उत्सव को एक्सप्लेन करना है। और 250 वर्ड्स में अगर आपका आ जाता है तो तब आपको जो है, नहीं, अगर अपर मेंस आपका है तो 100 वर्ड्स में आपका ये क्वेश्चन आएगा, तो उसमें आपको कैसे सॉल्व करना है ये भी है। अब हमें प्री के बिहाफ पे नॉलेज तो हमें बहुत ज़्यादा है, हमारे पास जो है जो शब्द भंडार है वो अथाह है, लेकिन उससे सेलेक्टेड जो है चीज़ों को हमने जो है इस क्वेश्चन में हमने मेंशन करना है, तभी हम जो है फुल में से फुल मार्क्स जो है गेन कर पाएंगे, ठीक। तो अब यहाँ जो है यहाँ पर आपके बहुत अच्छे अच्छे वर्ड्स दिए हैं, सेंटेंस दिए हैं, इनमें से ही आपको चूज करना है। और आपकी अगर राइटिंग स्किल है तो आप अपने स्किल पे जो है इस क्वेश्चन के आंसर को बहुत ईजी तरीके से कर सकते हैं, ठीक। तो आप देखेंगे आप अब रम्माण नाम की उत्पत्ति कैसे हुई पहले हम ये देखेंगे, ठीक है। तो रम्माण उत्सव का वैसे इसमें जो ये रम्माण उत्सव है ना आपका, ये 11 से 13 डेज तक जो है आपके चमोली डिस्ट्रिक्ट में आयोजित किया जाता है। वैसे कई जगहों पर ये छोटे छोटे बिहार पर ये उत्सव पहले से ही होता था, लेकिन वर्तमान की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है आपके सलूर तथा डुंगरी दो गांव है आपके, इन दो ग्राम पंचायत, ये दो ग्राम पंचायत सम्मिलित रूप से जो है रम्माण उत्सव का आयोजन करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि जैसे 11 से 13 दिन तक ये जो है लगभग अप्रैल माह में ये आपका उत्सव होता है। तो यहाँ पर जो है इसके अंतिम दिनों में, यानी कि जो लास्ट के जो दिन है, इन दिनों में जो है रामायण के कुछ प्रमुख प्रसंग है उनका मंचन यहाँ पर किया जाता है। तो इसलिए जो है इस उत्सव को रम्माण नाम दिया गया, यानी रामायण के नाम पर जो है इसका नाम क्या रख दिया गया, रम्माण नाम दिया गया। देखिए इसमें लिखा है रामायण के इन प्रसंगों की प्रस्तुति के कारण यह संपूर्ण आयोजन रम्माण के नाम से जाना जाता है, ठीक है। वैसे इस जो ये आयोजन है ये बहुत जो है बड़ा आयोजन है आपका, 11 टू 13 डेज का आयोजन होता है। यहाँ पर क्या है, मुझे ये रम्माण उत्सव इसलिए बहुत अच्छा लगता है कि यहाँ पर देखिए हम लोग भी हैं, जब हमें जो है हम साल में एक बार बोलते हैं कि अपने घर में जाकर अपने कुल देवता या देवी को जो है हम पूजा अर्चना करेंगे, तो हम एक बार साल में गांव जाते हैं। तो ये रम्माण उत्सव क्या है, ये चमोली डिस्ट्रिक्ट का एक ऐसा आयोजन है जिसमें उस क्षेत्र के लोग जो हैं वर्ष भर में अगर घर नहीं भी आए हैं तो उस दौरान रम्माण उत्सव के दौरान ये लोग घर में आते हैं। ये पूरे वर्ष भर में जो है एक आप कह सकते हैं कि सभी देव अपने कुल देवी देवताओं से मिलने की या जो आपके लोक देवताओं से मिलने का जो है एक आयोजन है। इसमें क्या है देखेंगे इन प्रसंगों के साथ साथ देखिए अब जो ये प्रसंग यहाँ पर आयोजित किए जाते हैं इन प्रसंगों के, यानी कि जो रामायण का जो आपका मंचन होगा ये तो अंतिम दिनों में होता है, लेकिन उससे पहले यहाँ पर कई चीज़ें होती हैं। जैसे यहाँ पर जो है इनके जो थर्टीन डेज के बीच बीच में क्या होगा आपका पौराणिक ऐतिहासिक तथा मिथिक चरित्रों तथा घटनाओं को मुखौटों नृत्य शैली के माध्यम से प्रस्तुत किया जाएगा। अब यहाँ पर जो है आपकी, आपने देखा होगा कि जो शैली है ये मूक मुखौटा नृत्य शैली है, ठीक है। मूक मुखौटा नृत्य शैली, इसका मतलब क्या है? मूक यानी कि आपको बोलना नहीं है, मुखौटा यानी आपने मास्क पहना हुआ है, ठीक है। तो आपने मास्क पहनकर चुप रहकर जो है आपने यहाँ पर जो करेक्टर हैं उनके बारे में, उनकी जो है एक्टिंग के थ्रू जो है, अपनी एक्टिंग के थ्रू जो है आपने सारे लोगों को जो है इस पूरी स्टोरी को जो है वर्णित करना है। तो है तो बहुत टास्की। अब भाई देखिए, अब ये जो स्टोरी है आपको इंटरेस्टिंग लग रहा होगा कि आपने बोलना नहीं है, मुखौटे पहने हुए हैं, आपको जो है डांस इत्यादि करके जो है ड्रामा करना है और लोगों को जो है अपने अभिनय से समझाना है कि वो आप क्या कर रहे हैं, ठीक है। अब भाई ये जो वहाँ लोकल के लोग हैं जिन्हें ये स्टोरी पता है उनके लिए तो नॉर्मल है, लेकिन अगर कोई बाहर का वहाँ पर जाएगा तो उसे तो इस बारे में पता ही नहीं है, या फिर नई पीढ़ी जिसने जो है इस कथा के बारे में सुना ही नहीं है तो उसे कैसे पता चलेगा कि ये लोग क्या कर रहे हैं, ठीक ठीक है। उनके लिए तो ये कार्टून करेक्टर हो जाएंगे, उन्हें तो पता ही नहीं है कि क्या है। तो इसलिए देखिए रम्माण उत्सव जो है आपका, रम्माण उत्सव में देखिए बहुत महत्वपूर्ण जो सहयोग रहा है वो डॉक्टर कुशल सिंह भंडारी जी का रहा है। अब ये कुशल सिंह भंडारी जी कौन है? कुशल सिंह भंडारी जो है आपके एक अध्यापक हैं, इंग्लिश के टीचर हैं ये। इन्होंने देखा कि यहाँ पर जो है हर वर्ष जो है रम्माण उत्सव मनाया जाता है और रम्माण उत्सव मनाने के साथ जो है यहाँ पर सभी लोग, यहाँ के स्थानीय लोग एकत्रित होते हैं, लेकिन फिर भी जो है जो नई पीढ़ी है उसे तो पता ही नहीं है कि ये सारी चीज़ें क्या हो रही है। तो इसके लिए जो है इन्होंने बहुत प्रयास किया और इस जो इस स्थानीय लोगों से मिलकर जो नॉलेज इन्हें थी उसके बिहाफ पर जो है इन्होंने इस रम्माण उत्सव को जो है इसकी स्क्रिप्ट तैयार की, यानी कि इसको लिपिबद्ध किया। लिपिबद्ध करने के बाद जो है इसका जो है इन्होंने इंग्लिश ट्रांसलेशन किया और उसके बाद जो है इन्होंने इसे गढ़वाल यूनिवर्सिटी में इसे दे दिया, ठीक है। यानी इन्होंने अपना काम पूरा करके कहाँ दे दिया, गढ़वाल यूनिवर्सिटी में दे दिया। और उसके बाद गढ़वाल यूनिवर्सिटी में जब इनकी स्क्रिप्ट को पढ़ा तो इनका सुझाव अच्छा लगा कि जो एक स्थानीय लेवल पर रहने वाली जो ये जानकारी है या जो हमारा उत्सव है, इसे अगर हम संरक्षित नहीं करेंगे, लिपिबद्ध नहीं करेंगे तो हमारी अगली पीढ़ी में जो है इसका हम इसे कैसे बढ़ा पाएंगे, कैसे हमारी संस्कृति संरक्षित हो पाएगी या कैसे आगे जा सकेगी। तो जो है गढ़वाल यूनिवर्सिटी को जो है इनका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगा, ठीक है। तो उसके बाद जो है इन्होंने ये जो स्क्रिप्ट थी इसे जो है आगे भेज दिया। आगे जो है यानी कि जो आपका गढ़वाल यूनिवर्सिटी में जो है गढ़वाल विलोक कला निष्पादन केंद्र में इन्होंने भेजा था, ठीक है। ये अभी आपके जो है आपका जो फॉर्मेट है इसमें सारा कुछ डिस्प्ले किया हुआ है, अभी हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो है 2008 में इस स्क्रिप्ट को जो है यहाँ से इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र दिल्ली पहुंचाया गया, ठीक। अब यहाँ पर इन लोगों ने भी जो है इस स्क्रिप्ट को पढ़ा। अब ये लोग आश्चर्यचकित थे कि क्या ऐसा भी होता है कि इतने बड़े बिहार पर उत्सव हो रहा है और जो है जो ये शैली है ये मूक मुखौटा नृत्य शैली है, ठीक है, मीन्स यहाँ पर बोला नहीं जा रहा है, तो ऐसे अभिनय के थ्रू कैसे लोग समझ पाएंगे कि क्या हो रहा है।
उन्हें भी ये कॉन्सेप्ट अच्छा लगा। तो उन्होंने जो है, जो ये आपके इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र वाले जो लोग थे, इनकी एक टीम जो है जब यहाँ पर मेला आयोजित हुआ सलूल डूंगरी में, तो यहाँ पर आए और इन्होंने इस पूरे उत्सव को जो है देखा यहाँ पर और इनसे बहुत प्रभावित हुए और इन्होंने इस टीम को जो है यहाँ पर आमंत्रित किया, ठीक है। फिर यहाँ पर जो है आपके इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र में भी इन्होंने अपना प्रदर्शन किया। उसके बाद जो है इन्होंने इनकी टीम को जो है सीधे कहाँ भेज दिया, यूनेस्को भेज दिया। और वहाँ ये इतना लोग इनसे प्रभावित हुए कि इसे जो है इस उत्सव को, इस छोटे से उत्सव को जो है सीधे उन जो यूनेस्को है, यूनेस्को के जो है आपके सांस्कृतिक धरोहर की सूची में जो है शामिल कर लिया गया। तो ये क्वेश्चन देखिए कई तरीके से आपका बन सकता है। क्वेश्चन अभी तो सीधे सीधे आया है आपका, रम्माण में टिप्पणी लिखो या रम्माण क्या है इस पर व्याख्या कीजिए, ये आपका सिंपल वर्ड्स में जो है अभी तक क्वेश्चन है। लेकिन क्वेश्चन आपका क्या बन सकता है, स्थानीय उत्सव के इस उत्सव रम्माण को लोकल लेवल से जो है यूनेस्को तक पहुंचाने में, यूनेस्को तक पहुंचाने के सफ़र को अपने वर्ण अपने शब्दों में वर्णित कीजिए, ये भी तो आपका क्वेश्चन बन सकता है। यानी कि अगर आपको टॉपिक की नॉलेज होगी तो आप इस क्वेश्चन को जो है किसी भी तरीके से जो है बना सकते हैं और क्वेश्चन के कितने फॉर्म आपके हो सकते हैं ये मैं अभी आपको करवाऊंगी, ठीक है। तो चलिए अब हम इस रम्माण उत्सव में क्या क्या चीज़ें होती हैं ये देखेंगे। तो स्टार्टिंग मैंने आपसे की कि जो रम्माण उत्सव है आपका, ये अप्रैल के मंथ में जो है आपका तेरह ग्यारह से तेरह दिनों के लिए जो है इसे आयोजित किया जाता है। तो यहाँ पर जो है इसका रम्माण नाम इसलिए पड़ा कि इसके अंतिम दिनों में जो है रामायण के कुछ प्रमुख प्रसंगों का मंचन किया जाता है, तो इसलिए इस पूरे उत्सव को क्या नाम दे दिया गया, रम्माण नाम दे दिया गया, ठीक है। अब यहाँ पर रम्माण जो रामायण के जो प्रसंग हैं उनका तो वर्णन हुआ ही है, साथ में कुछ हिस्टोरिकल चीजें हैं हमारे। तो इस रम्माण उत्सव का जो है पौराणिक महत्व भी है, हिस्टोरिकल महत्व भी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पौराणिक ऐतिहासिक महत्व तो रखता ही है और कुछ मिथिक चरित्र भी है यहाँ पर, यानी कि जैसे आप मूवी देखते हैं ना, मूवी तो मूवी में आप देखते हैं हीरो हीरोइन स्टोरी तो होती ही है, उसके साथ में जो है जॉनी लीवर भी तो होता है, या फिर कॉमेडी वो क्या है, क्या रामपाल हैं वो जो कॉमेडी कैरेक्टर हैं, तो कुछ कॉमेडी कैरेक्टर होते हैं जो कि बीच बीच में जो है पब्लिक को इंटरटेन करती हैं। तो ऐसे ही यहाँ पर कुछ कॉमेडी कैरेक्टर भी हैं जिनका आप वर्णन अभी देखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इस पूरे उत्सव को जो है आयोजित किया जाता है, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पर क्या क्या नृत्य शैली है। अब नृत्य शैली की बात हम करते हैं रम्माण उत्सव में। देखिए पहले तो हम ये देख लेंगे कि जैसे प्री में आपने क्वेश्चन पढ़ा होगा कि जो आपका रम्माण उत्सव है कहाँ आयोजित किया जाता है, तो सलूल और डुंगरी की जो दो ग्राम पंचायतें हैं मिक्स फॉर्म में जो है आपके रम्माण रम्माण उत्सव का आयोजन करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर रम्माण उत्सव की जो नृत्य शैली है, क्योंकि यहाँ पर हमें बोलना कुछ नहीं है, नृत्य शैली के थ्रू ही जो है लोगों को इंटरटेन करना है, तो यहाँ पर देखेंगे यह मुखौटा नृत्य शैली है। अब हम इसके मेन मेन जो पॉइंट है इनको हाईलाइट भी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे हम।
कि जो रम्माण उत्सव है इसकी नृत्य शैली जो है वो कौन सी शैली है आपकी, मुखौटा नृत्य शैली है। तो ये जो पॉइंट है आपके आंसर राइटिंग में जो है ये पॉइंट आपके काम आने वाले हैं, ठीक है, मुखौटा नृत्य शैली। अब यहाँ पर देखें जो नृतक होंगे वो अपने मुख में जो है मुखौटा पहनेगा और फिर नृत्य कला का प्रदर्शन करेंगे। अब इसमें जो है मूक विधि है, यहाँ पर पात्रों के बीच में कोई संवाद नहीं होता है, ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। पूरी रम्माण जो आपकी जो उत्सव होता है इसमें जो है 18 मुखौटे यानी मास्क कितने यूज किए जाएंगे, 18 मास्क यूज किए जाएंगे, 18 तालों का यहाँ पर प्रयोग होगा, ठीक है। इसके अलावा जो है दर्जन जोड़ी ढोल दमाऊ का यहाँ पर प्रयोग होगा, 8 भंकोरों का, यानी कि जो आपका भंकोर क्या होते हैं मैं आपको बताती हूँ, आप ये देखेंगे यहाँ पर अगर किसी ने लिया है हाथ में, नहीं लिया, हाँ ये है, देखिए इस वाले पिक्चर में आप देखेंगे, ये देखेंगे, ये देखिए एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे जो है आपका साउंड निकलता है, तो इसे भंकोर कहा जाता है, ठीक है। तो ये आप देखेंगे तो यहाँ पर ढोल दमाऊ, 8 भंकोर के अलावा जो है झांझर मंजीरों के जरिए जो है भाव अभिव्यक्ति दी जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ हमको देखनी है। अब मुखौटे जो हैं, जो मास्क हैं आपके, वो दो टाइप के होंगे। दो टाइप के कौन-कौन से मास्क होंगे आपके? एक मास्क होगा जो देवी देवताओं से संबंधित है, इसे धो पत्थर कहा जाता है, ठीक है। और दूसरा है आपका जो कि आपके अदर करेक्टर हैं आपके, या फिर जो देवी देवताओं के अलावा जो और मुखौटे होंगे उनको ख्याली पत्थर कहा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए धो पत्थर, पहला जो मुखौटा होगा वो क्या है आपका धो पत्थर है, जो कि देवताओं के, देवी देवताओं के मुखौटे हैं। और जो दूसरा है आपका वो है ख्याली पत्थर, ठीक है, जो कि आपके मनोरंजन के मुखौटे हैं। ये ध्यान में रखेंगे, मुखौटे दो टाइप के हैं, धो पत्थर और ख्याली पत्थर। धो पत्थर जो होगा आपके देवी देवताओं से संबंधित है और ख्याली पत्थर जो है आपका वो जो है आपके ये मनोरंजन के अन्य जो है आपके अन्य मनोरंजन से संबंधित मुखौटा है। अब देखिए मुखौटे इस तरीके के होंगे आपके, ठीक है, पूरा कॉस्ट्यूम पहना हुआ है, मुखौटा पहना हुआ है, इससे पता नहीं चलेगा कि आपको जो है ये कौन इंसान जो है प्ले कर रहा है, ना बोलना है इसमें, इन्हीं के एक्सप्रेशन होंगे। जब ढोल दमाऊ भंकौर आदि बजेंगे तो उस समय जो है ये अपने जो एक्सप्रेशन है उनके थ्रू जो है लोगों को क्या करेंगे, आकर्षित करेंगे। इसके बाद देखेंगे अब यहाँ पर नृत्य जो है, जो डांस है वो कितने तरीके के होते हैं। देखिए यहाँ पर जो डांस है आपका वो होते हैं चार तरीके के। चार तरीके कौन कौन से हैं? पहला है वणिया वणियान, ठीक है। अब ये वणिया वणियान क्या है? देखिए ये ऐसा डांस है, इसमें जब प्राचीन समय में जो है तिब्बत के व्यापारी, तिब्बत जब भारत और तिब्बत का व्यापार हुआ करता था, ट्रेड हुआ करता था, उस समय के बारे में जो है हमें बताता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जब तिब्बत व्यापारी यहाँ पर आए थे तो उस टाइम पीरियड में यहाँ पर चोरी और डकैती यानी कि चोरी लूटमार इत्यादि हुई होगी, तो वो इस नृत्य के माध्यम से बताते हैं कि जब तिब्बत व्यापारी यहाँ आए थे और चोरी और डकैती हुई थी तो उस टाइम पर जो है कैसा माहौल क्रिएट हुआ था, तो वो सारा जो है ये इस चीज़ का जो है प्रस्तुतिकरण इस नृत्य के थ्रू यहाँ पर करते हैं, ठीक है। तो ये तो क्या है आपका बढ़िया बढ़ियाण, तो एक नृत्य आपका कौन सा हो जाएगा, बढ़िया बढ़ियाण हो जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे कि ये जब तिब्बत व्यापारी यहाँ पर आए थे तो उस समय की घटना है। मैंने आपको बताया था कि रम्माण उत्सव जो है पौराणिक महत्व के साथ साथ जो है इसका क्या है, हिस्टोरिकल महत्व भी है, यानी कि ये बता रहा है कि उस टाइम पीरियड में यहाँ पर भारत तिब्बत व्यापार होता था, ठीक है। अब ये जब हम अगर रम्माण उत्सव का महत्व लिखे लिखो आएगा ना तो उस समय पर जो है ये सारी चीज़ें हमारे काम आएंगी, ठीक है। अब है मयूर मयूरें, ये आपका ये पहले नंबर का डांस है आपका एक डांस, और सेकंड नंबर जो है आपका मयूर मयूरेण। मयूर मयूरेण देखिए ये क्या है आपकी पहाड़ी क्षेत्र में जो आपकी दैनिक परेशानियां हैं। अब जैसे जो महिलाएं हैं ये पहाड़ों में घास काटने जाती हैं, लकड़ी काटने जाती हैं, और उस दौरान जो है इन्हें कई जंगली जानवरों से जो है इनका आमना सामना होता है, और उस परिस्थिति में ये कैसे जो है अपने को सेल्फ डिफेंस करती हैं, ये कैसे अपने आप को सुरक्षित रख पाती हैं, किस तरीके का आक्रमण जो है जंगली जानवरों के द्वारा इन पर किया जाता है, उस सब का चित्रण जो है मयूर मयूरेण वाले नृत्य में आपका किया जाता है, ठीक है। तो बढ़िया बढ़ियाण भारत तिब्बत ट्रेड से संबंधित है, और दूसरा जो है जो स्थानीय लेवल की जो हमारी जो परेशानियां हैं उसका चित्रण किसमें किया जाता है, मयूर मयूरेण, यानी कि यहाँ पर जो है सामाजिक भी हम कह सकते हैं कि इसकी जो है इस जो ये उत्सव है इसमें सामाजिक समस्याओं को भी जो है दिखाया जा रहा है, ठीक है। अब देखेंगे आगे, आगे है आपका माल मल्ल। माल मल्ल क्या है, देखिए इस नृत्य में क्या है, कहा जाता है कि जब गोरखों ने यहाँ पर युद्ध किया था तो स्थानीय लोगों ने कैसे पार्टिसिपेट किया था और गोरखों के साथ युद्ध में क्या-क्या स्थितियां बनी थी, उस सब, उस सब का जो वर्णन जो है आप माल मल्ल युद्ध में करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ये थर्ड आपका माल मल्ल हो जाएगा, ठीक है। और फोर्थ नंबर का जो आपका डांस है वो है कुरु जोगी। कुरु जोगी मैंने जैसे आपको एग्जांपल दिया था, जैसे मूवी देखते हैं उसमें कॉमेडियन आपके जो हैं करेक्टर होते हैं, तो वैसे ही यहाँ पर जो है इस उत्सव का जो कॉमेडियन करेक्टर है आपका वो कुरु जोगी है। देखिए कुरु जो है कुरी से बना है। कुरी आपका ध्यान होगा कि गांव में जो है एक घास होती है उसमें कांटे कांटे से होते हैं, ठीक है। जब हमने, मुझे याद है छोटी क्लासेस में जब पढ़ते थे तो एक वो आता था सीड डिस्पर्जल, ठीक है, बाय एनिमल। तो बाय एनिमल वाले में ये होता था कि ये कुरी जो घास होती है ये क्या होती थी, एनिमल की पूंछ में चिपक जाती थी और उसके बाद जो है एनिमल एक स्थान से दूसरे स्थान पर जब जाएंगे तो जहाँ पर छोड़ते थे तो वहाँ पर जो है फूड डिस्पर्जल की जो है इसको जो है बताया जाता था। तो ये जो है ये कुरी क्या है, ये कुरु जोगी क्या करेगा, ये कुरी नाम की जो घास है ये अपनी पूरी बॉडी पर जो है लगा के आएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है ये जो पब्लिक है उसको जो है यहाँ पर हिट करके जो है लोगों को हंसाएगा। तो कुरु जोगी जो है क्या है, एक हास्य पात्र है। तो ये जो नृत्य होगा आपका क्या होगा, एक कॉमेडी डांस होगा और कुरु जोगी इसमें जो है हास्य पात्र है। शरीर पर चिपकने वाले विशेष प्रकार की घास लगाकर लोगों के बीच चला जाता है। कुरु चिपकने के भय से लोग इधर उधर भागते हैं, लेकिन कुरु जोगी उन स्थानों पर अपने शरीर से चिपके हुए कुरु निकाल कर फेंकता है। सामान्य भाषा में जो है इसे एक जोकर की संज्ञा दी जाती है, जो कि लोगों को हंसाने एवं मनोरंजन करने का काम करती है। तो यानी अब यहाँ पर जो है सबसे पहले जो हमने पहला पढ़ा था बढ़िया बढ़िया, तो ये हमें हिस्टोरिकल नॉलेज देता है। दूसरा हमारा नृत्य था जो हमारा वो माल मल्ल था, जो स्थानीय परेशानियों को जो हमें सामाजिक जो हमारी जो परेशानियां हैं उनसे अवगत करा रहा है, ठीक है, स्थानीय परेशानियों से हमें जो है अवगत करा रहा है, जो कठिनाइयाँ उस टाइम पीरियड में होती थी उससे अवगत करा रहा है। माल मल्ल भी जो है हमें हिस्टोरिकल नॉलेज दे रहा है, क्योंकि गोरखा युद्ध के समय की जो है हमें जानकारी दे रहे हैं। कुरु जोगी, तो ये जो है आपके मनोरंजन का एक साधन भी हम इसे कह सकते हैं कि मनोरंजन के तौर पर जो है इस उत्सव को भी देखा जा सकता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर नृत्य है। अब यहाँ पर देखिए इस तरीके से जो है मुखौटे पहन के ये लोग क्या कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं यहाँ पर। अब देखेंगे, मैंने आपसे बोला था कि ये क्वेश्चन किस तरीके से आ सकता है कि सलूर डुंगरी से विश्व धरोहर तक का सफर, ये क्वेश्चन इसी तरीके से आपका पूछा जा सकता है। क्वेश्चन को हम यहीं पर लिख लेते हैं। ये क्वेश्चन जो है इसी प्रकार से आएगा इस टॉपिक से रिलेटेड। रंबाण उत्सव के रम्माण उत्सव का सलूड़ डुंगरी से विश्व धरोहर की सूची में शामिल होने तक का तक के सफर का वर्णन कीजिए। ये जो क्वेश्चन आपका आएगा ये केवल आपका फिफ्टी वर्ड्स में जो है आपका ये क्वेश्चन करने के लिए आएगा। तो इसके लिए जो है हमें पता होना चाहिए कि कैसे कैसे जो है आपके सलूर डूंगरी से ये क्वेश्चन, ये जो आपका उत्सव है ये कहाँ तक आपका यूनेस्को तक पहुँच गया, ठीक है। तो चलिए इस पर हम बात करेंगे। देखिए मैंने आपको बताया था कि रम्माण यानी कि जो कौतिक है आपका two thousand seven, 2007 तक जो है इस उत्सव को केवल जो है सलूर डूंगरी जो स्थानीय लेवल पर जो है चमोली डिस्ट्रिक्ट में जो है इस उत्सव के बारे में जानते थे, ठीक है। फिर यहाँ पर जो है इसी गांव के एक शिक्षक थे आपके डॉक्टर कुशल सिंह भंडारी, जिनकी बात मैंने अभी की थी। तो कुशल सिंह भंडारी जो हैं आपके ये वहाँ के शिक्षक थे। इनकी मेहनत का नतीजा था कि रम्माण को जो है विश्व धरोहर में स्थान मिला, ठीक है। तो जो डॉक्टर भंडारी हैं इन्होंने रम्माण को क्या किया, लिपिबद्ध कर इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया। इसके बाद जो है गढ़वाल विश्वविद्यालय की लोक कला निष्पादन केंद्र की सहायता से जो है वर्ष 2008 में दिल्ली स्थित इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र तक पहुंचाया। तो देखिए जब आप ये 50 वर्ड्स में जब ये क्वेश्चन आप करेंगे तो ये जो पॉइंट मैंने हाईलाइट किए हैं इनको आपने इसमें मेंशन करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपने नहीं लिखना है, लेकिन 50 वर्ड्स के अंडर जो है आपने जो मेन मेन चीज़ें हैं वो सारी आ जानी है इसमें। यहाँ पर कुमाऊं विश्वविद्यालय के कौन सी ब्रांच में भेजा था और दिल्ली यूनिवर्सिटी में कहाँ भेजा था, ये दो चीज़ें जो है इसमें महत्वपूर्ण है। किसके द्वारा भेजे गए थे और वो कौन थे, ये आपको जो है बताना जरूरी है, ठीक है। अब देखिए इस संस्था को रम्माण की विशेषता इतनी पसंद आई कि कला केंद्र की पूरी टीम जो है सलूर डूंगरा पहुंची। वे लोग इस आयोजन से इतने अभिभूत हुए कि 40 लोगों की एक टीम को दिल्ली बुला, बुलाया गया। इस टीम ने दिल्ली में भी इसका शानदार प्रस्तुति दी। बाद में इसे भारत सरकार द्वारा यूनेस्को भेज दिया गया। अब देखिए वर्ड्स बहुत ज़्यादा है लिखने को, तो हम कितना भी लिख सकते हैं, लेकिन हमको केवल यहाँ से कितने वर्ड्स हमने कलेक्ट करने हैं, 50 वर्ड्स। अब देखिए रम्माण उत्सव है, चाहे नंदा राजजात यात्रा है, चाहे हम यहाँ पर राज्य के जो है नेशनल पार्क करें या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसमें आप एक्स्ट्रा तो अपनी तरफ से कुछ नहीं डाल सकते हैं, ठीक है। जैसे नेशनल पार्क है उसमें तो आप बिल्कुल भी नहीं डाल सकते क्योंकि एरिया उतना ही है, कहाँ है ये उतना ही है। इसमें भी कुछ चीज़ें हैं जो आप सेम, सबकी चीज़ें सेम होंगी, लेकिन बात यह है कि उनमें से आप कौन सी चीज़ों को अपने आंसर में मेंशन कर रहे हैं और कौन सी चीज़ों को हटा रहे हैं, ये इस क्वेश्चन की विशेषता है। अगर ये कम मार्क्स में आपका, यानी कि आपका जैसे 50 वर्ड्स में अगर आ जाता है तो आपके लिए भी टास्क ही हो जाता है कि इतने बड़े क्वेश्चन को जो है 50 वर्ड्स में कैसे कन्वर्ट करें, ठीक है। तो इसके लिए आपके ऊपर जो आप में जो है ये स्किल आपको डेवलप करना पड़ेगा कि आपने जो है क्वेश्चन में अच्छी अच्छी चीज़ों को छांट कर जो है आपने लिखना है, ठीक है। तो यही जो है आपकी मेंस की मुख्य विशेषता है, जिससे जो है आपने क्वेश्चन के इम्पोर्टेंट पॉइंट ही जो है सिलेक्ट करके लिखने हैं, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप लिखेंगे केंद्र तक पहुंचाया। इसके पश्चात, फिर इसके बाद क्या लिखेंगे, इसके पश्चात यहाँ से, इसके पश्चात कला केंद्र की पूरी, कला केंद्र की पूरी टीम सलूर डुंगरा पहुंची, ठीक है, तथा सलूर डुंगरी पहुंची तथा इस आयोजन के, इस आयोजन से इतने अभिभूत हुए कि 40 लोगों की एक टीम को दिल्ली बुलाया, बुलाया गया, ठीक है, 40 लोगों की एक टीम को दिल्ली बुलाया गया। और उसके बाद इसको आप लेफ्ट करने के बाद बुलाया गया। इसके पश्चात, इसके पश्चात या बाद, इसके पश्चात वाली लाइन नहीं करनी है। इसके पश्चात भारत सरकार ने इन्हें यूनेस्को भेज दिया, भारत सरकार ने इन्हें यूनेस्को भेज दिया। ये आपका पूरा क्वेश्चन ही रेडी हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। फिर उसके बाद सेकेंड अक्टूबर 2009 में यूनेस्को ने पैनखंडा में रम्माण को विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया। अब देखिए बहुत ज़्यादा पैनिक नहीं होना है कि जैसे पेनखंडा आपको यहाँ तो आपको ध्यान में है लेकिन वहाँ जो है आपका ध्यान से हट गया, तो कोई ज़रूरी नहीं है, अगर नहीं याद आ रहा है आप लिख सकते हो 2 अक्टूबर 2009 को यूनेस्को ने रम्माण को विश्व धरोहर की सूची में शामिल कर लिया, विश्व धरोहर घोषित किया, ठीक है। अब देखिए अब यहाँ पर आपके 50 वर्ड्स लगभग आपके कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो आपका कहाँ से कहाँ तक का सफर शुरू हो गया, ये सलूर डूंगरी से लेकर आप कहाँ तक पहुँच गए, यूनेस्को तक आप पहुँच गए हैं, ठीक है। अब इसके बाद जो है आप लिख सकते हैं कि आईसीएस के दो सदस्यीय दल में शाम-, शामिल जापानी मूल के, ये आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ये आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इससे जो है आपका 50 वर्ड्स का जो क्वेश्चन है ये आपका ज़्यादा लंबा हो जाएगा। आप लिखेंगे इसके बाद सीधे यहाँ से, इस सफलता का श्रेय गढ़वाल विश्वविद्यालय के प्रोफेसर दाताराम पुरोहित, कुशल सिंह भंडारी आदि को जाता है, ठीक है। इतने सारे नाम लिखने की जरूरत नहीं है। तो इस सफलता का श्रेय आप या तो लिख सकते हैं, इस सफलता का श्रेय गढ़वाल विश्वविद्यालय के लोगों, ठीक है, गढ़वाल विश्वविद्यालय के लोगों तथा डॉक्टर कुशल सिंह भंडारी जी को जाता है। तो बाद में आप जो नाम है उनको भी आप सॉर्ट कर सकते हैं क्योंकि 50 वर्ड्स में जो है आपको क्वेश्चन पूरा भी करना है, ठीक है।
हर वर्ष आयोजित होने वाले रम्माण का शुभ मुहूर्त जो है आपके वैशाखी को निकाला जाता है। ये आप नहीं भी लिखेंगे तो कोई ज़रूरत नहीं है, या इसको आप जो है स्टार्टिंग पॉइंट के रूप में जो है आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार, और लास्ट में आप लिख सकते हैं इस सफलता का श्रेय जो है कुशल सिंह भंडारी जी को दिया जाता है, जिन्होंने अपनी जिन्होंने अपने कठिन परिश्रम के चलते जो है इस छोटे से उत्सव को जो है यूनेस्को तक पहुंचा दिया। बस ऐसे जो है आपने एंडिंग कर देनी है। अब ऐसा नहीं कि इतना लिखा और उसके बाद क्वेश्चन जो है आपको बाइंड किए बिना ही जो है आपने छोड़ना नहीं है। तो इस तरीके से जो है फिफ्टी वर्ड्स में जो है आपका एक क्वेश्चन तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक क्वेश्चन आपका फिफ्टी वर्ड वाला हो जाएगा। जरूरी नहीं है कि रम्माण उत्सव पर टिप्पणी करने को आए, रम्माण का महत्व आए, आपको क्वेश्चन इसमें से, क्योंकि बड़ा टॉपिक है ये, इसमें से जो है आपका कैसे भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो एक क्वेश्चन आपका ये तैयार हो गया, इसको जो है आप अपने कॉपी में मेंशन कर लेना, क्योंकि ये रिवाइज करने के लिए जो है आपका ईजी रहेगा, ठीक है। अब जो है यूनेस्को के संस्कृति विभाग के सहयोग से जो है आज जो आपका सलूर डूंगरी गांव है, यहाँ पर जो है जो इस आयोजन से रिलेटेड जो है आपके पौराणिक मुखौटे हैं, तो इनके लिए जो है मुखौटे, बर्तन इत्यादि जो भी इंस्ट्रूमेंट हैं, इन सबको जो है संरक्षित करने के लिए जो है एक म्यूजियम यहाँ पर बनाया जा रहा है, ठीक है। अब ये तो आपको जो अगर बड़े क्वेश्चन में अगर आपका आता है तो तब आपके लिए पॉसिबल है इतनी सारी चीज़ें इसमें मेंशन करना, अदरवाइज नहीं है। अब देखिए इसमें किस किस तरीके से क्वेश्चन बन रहे हैं आपके, वो हम देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन की जो लास्ट ईयर जो आपका क्वेश्चन था रम्माण के विषय में आप क्या जानते हो, आपका क्वेश्चन था, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर का, ठीक है, प्रीवियस ईयर्स में आया हुआ एक क्वेश्चन है आपका रम्माण के विषय में आप क्या, बहुत ही इजी लैंग्वेज में ये क्वेश्चन आपका आया था, क्या जानते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आया था आपका लॉन्ग क्वेश्चन में, ठीक है। तो ऐसा अगर क्वेश्चन आ जाता है सीधे सीधे रम्माण की जो है, रम्माण सबसे पहले जो है आपने बेस लाइन इंट्रो बनाना है, इंट्रो के बाद जो है आपने रम्माण क्या होता है ये आपने बताना है, रम्माण का नाम रम्माण कैसे पड़ा ये बताना है, कौन सी शैली यहाँ पर यूज की जाती है ये बताकर जो है जितने मुखौटे यहाँ यूज किए जाते हैं और जिस तरीके का डांस यहाँ पर होता है, ये सारी चीज़ें मेंशन करते हुए जो है पैराग्राफ वाइज आपने लिखना है। उसके बाद जो है आपने कुशल सिंह भंडारी के महत्व को बताते हुए जो है इसको क्या कर देनी है, इसकी एंडिंग कर देती है। और लास्ट में जो इसका कंक्लूजन आप लिखोगे वो कैसे लिखोगे, इसके महत्व को आप बता दोगे, ठीक है, कि ये जो उत्सव है आपका, ये आपका ऐतिहासिक, पौराणिक तथा सामाजिक महत्वों को जो है बढ़ावा देता है। साथ ही हमारे जो है इस ये जो है हमारे सांस्कृतिक एक धरोहर है जो कि हमें पीढ़ी दर पीढ़ी जो है हमारे इतिहास से, हमारे पौराणिक चीज़ों से जो है हमें अवगत कराता है। इस तरीके की बाइंडिंग आप कर दोगे, लेकिन लास्ट में जो ओपिनियन है ये महत्व वाला आप डाल देंगे तो ये जो है आपका एक बड़ा क्वेश्चन तैयार हो जाता है। ठीक है, अभी इसमें देखिए पहले हम इसके और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर अगर टाइम मिलता है तो और करेंगे। और यहाँ पर जो है एक शॉर्ट क्वेश्चन आपका आया था, सेकंड क्वेश्चन आया था, ये तो था what do you mean by Ramman, ठीक है। और सेकंड क्वेश्चन जो है आपका टिप्पणी, टिप्पणी लिखो में आया था, ठीक है। टिप्पणी लिखो में जो है आपका रम्माण आया था, रम्माण उत्सव आपका आया था। फिर थर्ड देखिए कौन कौन से क्वेश्चन यहाँ पर एक्सपेक्टेड हैं, कौन कौन से क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। सांस्कृतिक धरोहर के रूप में, धरोहर के रूप में रम्माण के महत्व को समझाइए। ठीक है, इसके अलावा एक फिर सेम ऐसा ही क्वेश्चन, रम्माण उत्सव का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो आप देखेंगे कि जो आपका पहला क्वेश्चन है, पहला, तो ये पहले क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जैसे आपका पहला क्वेश्चन है सेम वैसा ही है, सेम एज फर्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, तो इनमें दो है, इसमें जो है आपको टिप्पणी लिखने को कहा तो केवल 25 वर्ड्स में आपने ये क्वेश्चन लिखना है। बाकी हमने सलूर डूंगरी से यूनेस्को तक का सफ़र हम कर चुके हैं और यहाँ पर जो है आपका कि इसके महत्व को क्या बताना है आपने, महत्व।
ठीक है, तो इस पर हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर तो मैंने आपको बता दिया फर्स्ट क्वेश्चन में कि आपने क्या क्या चीज़ें, जो हेडिंग वाइज जो सारी चीज़ें लिखी हैं उनको आपने हेडिंग मैंने लिख के पैराग्राफ में लिखने हैं और उनमें से जो है सिलेक्टेड चीज़ें आपने लिखनी है। जैसे आपको पहले क्वेश्चन में जो वर्णन कीजिए वाला है पूरा रम्माण उत्सव को एक्सप्लेन करने को आएगा, तो पहले आप बेस बनाएंगे। बेस क्या बनाएंगे कि जो है उत्तराखंड की सांस्कृतिक धरोहर के रूप में जो है रम्माण उत्सव का अपना महत्व है। इससे जो है हम अपनी जो प्राचीन पौराणिक पौराणिक और ऐतिहासिक जो हमारी संपदा है, इस उत्सव के थ्रू जो है हमारी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी जो है उससे क्या होती है, रूबरू होती है। आप कोई भी अपने सेंटेंस में जो है उसे इंट्रो दे देंगे और उसके बाद जो है one by one paragraph wise जो है इसे लिख लेंगे। अब जो है आपका टिप्पणी लिखो ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में, तो आप ट्वेंटी फाइव वर्ड्स लिखने हैं आपने। अब ट्वेंटी फाइव वर्ड्स से जो है थर्टी वर्ड्स आपके हो सकते हैं, ठीक है, ट्वेंटी फाइव वर्ड्स से ट्वेंटी वर्ड्स आपके हो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि ट्वेंटी फाइव वर्ड्स का है और आपने फिफ्टी वर्ड्स में पहुंचा दिए, तो इतना आपको नहीं लिखना है, ठीक है। तो आपका ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में आपने रम्माण उत्सव लिखना है, रम्माण उत्सव। तो हम इसमें देखिए क्या क्या चीज़ें मेंशन कर सकते हैं। पहले तो माइंड में होगा कि इतनी सारी चीज़ें हैं और इतनी सारी चीज़ों में जो है हम केवल ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में क्या लिखेंगे। तो ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में हम क्या लिख सकते हैं इसमें कि एक तो हम कहाँ ये आयोजित होता है ये हम लिख सकते हैं, सलूर डूंगरी में आयोजित, ठीक है, चमोली डिस्ट्रिक्ट। ये सब इतना लंबा अगर हमें नहीं भी लिखना है कोई प्रॉब्लम नहीं है, पता है कि हमारे पास वर्ड लिमिट कितनी है, ट्वेंटी फाइव वर्ड्स है। तो सलूर डूंगरी डूंगरी में आयोजित रम्बाण उत्सव को दो अक्टूबर दो हज़ार नौ में यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया, जो कि इस क्षेत्र की पौराणिक ऐतिहासिक जो कि हाँ जो कि इस क्षेत्र की पौराणिक ऐतिहासिक तथा सामाजिक स्थितियों का वर्णन करती है, ठीक है। तो ये जो है इतना हिस्सा ही आप लिखेंगे तो इसमें जो है आपको जो है एक नंबर का आपका क्वेश्चन होता है, एक में से एक नंबर आपका मिल जाएगा। मतलब बहुत शॉर्टेस्ट वे में यहाँ पर आपने इतना करना है कि बहुत कम से कम वर्ड्स में, यानी ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में जो है आपका पूरा क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो जाए। तो हम लिख सकते हैं, या किसी भी तरीके से, ज़रूरी नहीं कि इतना ही लिखना है, आप इसमें जो है कई चीज़ें हैं आपकी किसी भी प्रकार से लिख सकते हैं। जैसे एक टाइप से मैं बता देती हूँ यहाँ पर, सलूड़ डुंगरी में आयोजित इस उत्सव को 2 अक्टूबर 2009 में यूनेस्को द्वारा विश्व सांस्कृतिक धरोहर की की सूची में शामिल किया। ठीक है, अब देखिए वर्ड लिमिट हम देखिए 25 है, काउंट करते हैं। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen. अभी हम जो है एक सेंटेंस और लिख सकते हैं। ठीक है, इस उत्सव में, इस उत्सव में रामायण के प्रमुख प्रसंगों के मंचन के साथ साथ प्रसंगों के मंचन के साथ कई पौराणिक ऐतिहासिक घटनाओं का घटनाओं का मुख मुखौटा नृत्य शैली द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, किया जाता है। अब देखिए कितने हो रहे हैं हमारे वर्ड्स, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस, यानी कि ज़्यादा जा रहे हैं हमारे थर्टी से ज़्यादा जा रहे हैं। तो इसमें जो है आप कुछ चीज़ों को जो है इसमें से लेफ्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर है आपका मैं है, इस है, को है, तो ऐसे वर्ड को जो है काउंट नहीं किया जाता है। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि इतने छोटे छोटे वर्ड्स हैं इनको भी काउंट किया जा रहा है, जो मेन मेन वर्ड्स हैं वही काउंट किए जाते हैं। तो लगभग इतना आपका ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में जो है आपका चल सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आप रम्माण आपने लिख लिया है तो आप पौराणिक हटा सकते हैं यहाँ से, क्योंकि पौराणिक रम्माण का जो है रामायण के प्रसंगों का मंचन हो रहा है तो यहाँ पर जो है आप पौराणिक हटा देंगे, ऐतिहासिक चलेगा आपका, ठीक है। मौक मुखौटा नृत्य शैली द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, ये सही है आपका। तो इस तरीके से या सलूट डूंगरी हटाकर आप यहाँ पर दो जैसे आपके वर्ड बन रहे हैं तो यहाँ पर आपके एक शब्द क्या लिख सकते हैं, चमोली लिख सकते हैं, ठीक है, चमोली में आयोजित इस उत्सव को, ठीक है, आप ऐसे भी यहाँ पर लिख सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आपका 25 वर्ड्स में जो है ये क्वेश्चन आपका हो जाएगा। तो एग्जैक्ट ऐसा नहीं है कि मैं ऐसे पर इन सबको भी मिलाकर जो है आपने 50 पार कर दिया है, तो आपके जो है पाँच छः वर्ड ऊपर नीचे आपके काउंट हो सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आपने इस क्वेश्चन का आंसर करना है, ठीक। अब देखिए इसके बाद आपका एक मैंने आपको एक क्वेश्चन और लिखवाया था जो है आपका सांस्कृतिक धरोहर के रूप में राम रम्माण के महत्व को समझाइए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आपने क्या करना है, क्वेश्चन है रम्माण का महत्व, ठीक है, ये क्वेश्चन है, इसको सपोज आपने करना है फिफ्टी वर्ड्स में, फिफ्टी वर्ड्स में, ठीक है, फिफ्टी वर्ड्स में आपने ये क्वेश्चन करना है। तो आपका महत्व, महत्व मैंने आपको बताया कि महत्व, देखिए पहले इसमें जो है स्टार्टिंग पॉइंट मैंने आपको क्या बताया था, आपको स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि जो हमारी जो हमारी जो संस्कृति है उसको एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाने का काम क्या कर रहा है, ये उत्सव कर रहे हैं। इसमें आप केवल यही नहीं कह सकते हैं कि उत्तराखंड में जो है केवल एक ही आपका रम्माण उत्सव है जो ऐसा काम कर रहा है, इसमें नंदा देवी भी है, बगवाल है, कई मेले उत्सव हैं आपके जो हमें जो हमारी संस्कृति को संरक्षित करते हुए जो है आज भी इसको जो है आगे बढ़ा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसमें आपकी कई चीज़ें मेंशन कर सकते हैं आपकी, जैसे देव यात्रा है, ठीक है, शुरुआत करने का तरीका हर किसी का अलग अलग हो सकता है, लेकिन इंट्रो जो है आप अच्छा ही देंगे। तो यहाँ पर जो है इसमें आप क्या कह सकते हैं कि भूमाल देवता के वार्षिक पूजन जो आपका होता है वहाँ से इसकी स्टार्टिंग होती है। तो भूमाल देवता के वार्षिक पूजन से प्रारंभ होने वाली यह यात्रा जो है ग्राम देवी देवताओं को भेंट करने का एक अवसर भी है, ठीक है। और इसके अलावा जो है आपका महत्व मैंने आपको बता देते हैं कि इसके पौराणिक महत्व हैं, सामाजिक महत्व हैं, ऐतिहासिक महत्व हैं। तो ये जो है आपने जो पौराणिक महत्व है एक पैरा में, एक पैरा मीन्स दो तीन लाइन में आप इसे लिख देंगे, दो तीन लाइन में इसके सामाजिक महत्व लिख लेंगे, दो तीन लाइन में जो है आप इसके जो ऐतिहासिक महत्व हैं इनको आप मेंशन कर देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो है रम्माण उत्सव के महत्व में जो है पहले तो आप क्या लिखेंगे, इसमें इंट्रो लिखेंगे, हेडिंग नहीं डालनी है, इंट्रो, ठीक है। इंट्रो में आपने जो है इसका एक जैसे हमने जो अभी टिप्पणी लिखी थी तो टिप्पणी में जैसे हमने पूरा पूरा किया तो वैसे ही जो है इंट्रो में आप इसमें कर सकते हैं कि सलूर डुंगरी में आयोजित इस महत्व इस उत्सव का जो है अपना जो है एक पौराणिक, ऐतिहासिक और सामाजिक महत्व है। ये इंट्रो में आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको फिर से लिख सकते हैं, सलूर, आप ये मेंशन नहीं करेंगे, मैं आपको बताने के लिए कि इंट्रो लिखना है, सब अपनी अपनी लैंग्वेज में कुछ भी लिख सकते हैं इसमें। सलूर डुंगरी में आयोजित इस उत्सव का विशेष सांस्कृतिक, पौराणिक पौराणिक व ऐतिहासिक महत्व है, ऐतिहासिक महत्व है, जिसके कारण इस उत्सव को इस उत्सव को विश्व धरोहर सूची में सूची में शामिल किया गया। ठीक है, विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया। तो इस तरीके से जो है आपने इंट्रो लिख दिया। जरूरी नहीं ये लिखें, आप और भी अच्छे वर्ड जो है यहाँ पर यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर इसके बाद देखिए ये पहला सेंटेंस आपका हो गया। इसके बाद आप दूसरा जो आप पैराग्राफ स्टार्ट करेंगे यहाँ से करेंगे। अब इसके महत्व, अब देखिए मैंने आपसे बोला कि इसके जो है पौराणिक, ठीक है, पौराणिक महत्व क्या है आपका, पौराणिक महत्व, सांस्कृतिक महत्व में क्या है कि सांस्कृतिक महत्व यह है कि जो लोग बाहर आपके गांव से बाहर हैं, क्षेत्र से बाहर हैं, तो इस उत्सव के बहाने जो है वो लोग जो है देव यात्रा में जो है यहाँ पर उपस्थित होते हैं और अपनी उपस्थिति दर्ज करवाते हुए अपने देवी देवताओं से भेंट करते हैं, भूमियाल देवता का पूजन करते हैं, इस उत्सव में सम्मिलित होते हैं। तो ये क्या है, एक सांस्कृतिक महत्व है कि ये कल्चर के बिहाफ पर जो है ये लोग अपने गांव वापस आ रहे हैं। ठीक है, तो इसे आप लिख लेंगे। उसके बाद सॉरी, उसके बाद देखिए आपका पौराणिक महत्व में आप लिखेंगे कि यहाँ पर जो है रामायण के प्रसंगों का मंचन होने के कारण जो है इसका अपना एक विशेष जो है पौराणिक महत्व है, ठीक है, जो कि रामायण के प्रमुख प्रसंगों का मंचन करते हैं और रामायण के प्रसंगों से यहाँ के लोगों को अवगत कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपने क्या लिख लेना है, रामायण के प्रसंगों वाले में आप किसमें आ जाएगा, आपका पौराणिक में आ जाएगा, ठीक है। और ऐतिहासिक वाले में फिर अगला पैरा, एक पैराग्राफ दो लाइन में ही पूरा करना है इसे। अगर एक में आपको लगता है कि जैसे 50 वर्ड्स में ही है तो इसमें ज़्यादा पैराग्राफ नहीं बनेंगे, जैसे इंट्रो दे दिया तो एक पैराग्राफ आप और लिख लीजिए, एक पैराग्राफ आपका इसमें आपका ऐतिहासिक, यहाँ पर फिर ऐतिहासिक वाला भी इसी पैराग्राफ में, और उसके अलावा जो है आपका जितने भी आपके महत्व की जितनी भी चीज़ें हैं आपने एक ही पैराग्राफ के अंदर इसे लिख लेंगे, ठीक है, सेम पैराग्राफ में लिख लेंगे। और उसके बाद कंक्लूजन जो है वो कहाँ लिखेंगे, लास्ट में लिखेंगे। तो यहाँ पर जो है आपने सारे महत्व लिखने हैं, इस पैराग्राफ में सारे महत्व लिखने हैं। मैंने आपको बताया कि ऐतिहासिक में जो है आप लिखेंगे कि ये उत्सव जो है हमें भारत तिब्बत का जो व्यापार उस प्राचीन समय में चलता था उस व्यापार के बारे में जानकारी देते हैं, गोरखों के आक्रमण के समय की जानकारी हमें देते हैं। तो ये अपना क्या रखता है, एक ऐतिहासिक महत्व रखता है, ठीक है। सांस्कृतिक मैंने आपको कंफर्म यहाँ पर बता दिया कि क्या लिखना है इसमें। और इसके बाद जो है लास्ट में जो है आपने लास्ट जो पैराग्राफ होगा आपका, इसमें आपने क्या लिखना है, निष्कर्ष लिखना है। तो ये निष्कर्ष में आप क्या लिखेंगे कि किस तरीके से जो है आपका रम्माण उत्सव जो है, आपको अपने ओपिनियन यहाँ पर लिखने हैं कि रम्माण उत्सव आपको कैसे लगता है कि ये आपको जो है महत्व का इम्पोर्टेंस इसकी क्या है, ये इसमें आपने अपने ओपिनियन यानी कि इतनी सारी जो जानकारी आपको मिली है उसके थ्रू जो है आपको क्या लगता है कि रम्माण उत्सव की जो है क्या विशेषताएं हैं या क्या इसके ओपिनियन आपको लगते हैं, क्या महत्व इसका है, ये आपने अपने वर्ड्स में यहाँ पर लिख देना है। और इस तरीके से जो है इसका क्या हो जाएगा, आपका बाइंड अप हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको क्वेश्चन करने हैं। अब देखिए जो क्वेश्चन है इनमें आपके कौन कौन से क्वेश्चनों की आपने तैयारी करनी है। ये तो आपका रम्माण उत्सव है, जिस प्रकार से रम्माण उत्सव आपका इंपॉर्टेंट है वैसे ही नंदा राजजात यात्रा भी इंपॉर्टेंट है। एक दिन जो है आपको नंदा राजजात यात्रा, यात्रा भी करवाऊंगी। और टिप्पणी लिखो वाले में जो है एक आध कुछ टॉपिक आपको मैं देती हूँ, इसमें आप टिप्पणी लिखो, इसमें आप करेंगे, घर में आप प्रैक्टिस करेंगे इनकी टिप्पणी लिखो में, ठीक है। इसमें पंच प्रयाग, पंच प्रयाग, दूसरा देवप्रयाग, ये क्वेश्चन पहले भी आए हुए हैं आपके, पंचप्रयाग, देवप्रयाग, माणा, पिरान, कलियर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके पहले आए हुए क्वेश्चन हैं और ये बार बार ये क्वेश्चन आपके आते हैं, तो मैं आपको आइडिया दे दूं कि आपको कैसे करना है। तो इनको जो आपने लिखना है, इनके जो आंसर आपने लिखने हैं ये केवल कितने में लिखने हैं, ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में लिखने हैं, क्योंकि टिप्पणी लिखो है ना, ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में लिखने हैं। ध्यान रखें, कोशिश करिए कि दो सेंटेंस से ज़्यादा ना हो। कितने सेंटेंस होने चाहिए, मैक्सिमम, मैक्सिमम जो है आपके दो सेंटेंस, दो सेंटेंस आपके होने चाहिए और इसमें फ्लो होना चाहिए आपका, ठीक है। और एक लाइन का कनेक्शन दूसरी लाइन से होना चाहिए, तो अदरवाइज जो है आपका प्रवाह खत्म हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव वर्ड्स वाले क्वेश्चन की जो है कोई यहाँ पर वैल्यू ही नहीं रह जाएगी। तो आपके दो, आ, दो पैराग्राफ हो और सॉलिड होने चाहिए। एक क्वेश्चन जैसे आपका जो है देवप्रयाग है, देवप्रयाग में जो है आपका अब ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में वैसे तो पंचप्रयाग है, इसमें बहुत सारा है लिखने को, लेकिन ये आप पे, आपकी लेखन शैली पर डिपेंड करता है कि आप इतने बड़े क्वेश्चन को जो है ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में कैसे करते हो, ठीक है। देवप्रयाग बहुत बार आया है, ये आपका क्वेश्चन आया हुआ है। देवप्रयाग, पंचप्रयाग, नहीं सॉरी माणा और पिरान कलियर। तो पिरान कलियर, देवप्रयाग और इसमें देवप्रयाग में आप क्या लिखेंगे कि पंच, उत्तराखंड के पंचप्रयागों में देवप्रयाग का अपना विशेष जो है आपका साहित्य, विशेष ऐतिहासिक और पौराणिक महत्व है, ठीक है। और फिर उसके बाद एक लाइन आपकी हो गई, दूसरी लाइन पंचप्रयाग, अब कौन सी दो नदियों के, क्योंकि पंचप्रयाग है तो कौन सी दो नदियों के संगम पे है, कहाँ पर सिचुएटेड है, ये तो बताना बहुत जरूरी बनता है ना। तो पंचप्रयाग हमारा कहाँ पर स्थित है, हमारे अलकनंदा और भागीरथी के संगम पर स्थित है। तो हम क्या लिखेंगे कि यह जो पंच सॉरी आपका जो देवप्रयाग है, देवप्रयाग अलकनंदा और भागीरथी के संगम के पश्चात ही गंगा नाम से जानी जाती है। किस तरीके से जो है दो सेंटेंस में आपने इसका आंसर लिखना है देवप्रयाग का, ठीक है। माणा, माणा का जो है आपका, इसका अभी अगर आप देखेंगे तो पौराणिक महत्व तो है ही, साथ में जो है आपका अभी जो है भारत सरकार ने जो है इसे पहले से भारत का जो है अंतिम गांव कहा जाता था, अब इसे जो है पहला गांव कहा जाने लगा है। तो इसे आप इस लाइन से भारत के पहले गांव के नाम से प्रसिद्ध यह स्थान, और उसके बाद जो है आप अपने सेंटेंस को कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपने माणा करना है। पिरान कलियर, पिरान कलियर बहुत बार आया है, पिरान कलियर तो हर क्वेश्चन पेपर में आता है आपका, क्यों? इसे जो है आपके हिंदू मुस्लिम एकता के रूप में देखा जाता है। तो आप लिखेंगे रुड़की में स्थित हिंदू मुस्लिम एकता का यह प्रतीक हिंदू मुस्लिम एकता का यह प्रतीक है और जो है जहाँ प्रत्येक वर्ष जो है आपके लगभग अप्रैल मई के महीने पर जो है यहाँ पर पिरान कलियर का कलियर का जो है मेला लगता है। तो इसमें भी जो है आपने कितने ट्वेंटी फाइव, दो सेंटेंस या एक सेंटेंस में पूरा करना है। तो पिरान कलियर जो है इसमें ये वर्ड आपने जरूर सम्मिलित करना है, हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक रूप में विशेष महत्व। अब इसके आगे जो है आप अपना सेंटेंस बनाइए, ठीक है। इसमें ये मेंशन आपको करना जरूरी है। माणा में जो है भारत का पहला, भारत का पहला गांव से आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं। और देवप्रयाग जो है आप नदियों का संगम वाला आपने जरूर लिखना है इसमें, अलक नंदा प्लस भागीरथी, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है आपने इसमें मेंशन करते हुए। पंचप्रयाग, पंचप्रयाग क्या लिखेंगे? पंचप्रयाग में अगर आप सभी नदियों, सभी के कौन कौन सी नदी से कौन कौन से प्रयाग बन रहे हैं ये बताएंगे तो फिफ्टी वर्ड से भी ज़्यादा आपका ऊपर चले जाएगा। तो यहाँ पर हमने देखना है कि फिफ्टी वर्ड्स तो हमारे पास वर्ड लिमिट है नहीं, ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में करना है। तो आप क्या लिखेंगे, पंचप्रयागों के नाम यहाँ पर मेंशन कर देंगे, ठीक है। तो आप लिखेंगे उत्तराखंड के पंचप्रयाग के रूप में, स्टार्टिंग से शुरू करेंगे, विष्णु प्रयाग से आप शुरू करेंगे, विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, ये सारे जो है ये अलग अलग नदियों के जो है अलकनंदा नदी के संगम पर, अलकनंदा से संगम होने के पश्चात जो है, या तो सीधे सीधे आप लिख लीजिए इसको, आप इस क्वेश्चन को करना टास्क है क्योंकि लंबा क्वेश्चन है और इसको ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में लिखना है, ठीक है। तो आप लिखेंगे पंचप्रयाग का पंचप्रयाग पांच भिन्न भिन्न नदियों, अब अगर आपकी वर्ड लिमिट कम हो रही है तो इन पांच नदियों के नाम आप यहाँ पर लिख सकते हैं। पांच भिन्न भिन्न नदियों के अलक नंदा के संगम से निर्मित होती हैं।
या एक ही सेंटेंस में से पूरा करना है तो अलकनंदा के संगम से निर्मित इन नदियों का अपना विशेष पौराणिक महत्व है, ठीक है। ये लिखकर आपके 25 वर्ड्स आपके कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है। तो आप पंचप्रयाग में इसमें आपके 25 हो जाते हैं। पंचप्रयाग पांच भिन्न भिन्न नदियों, जैसे आपका विष्णु प्रयाग है, विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, और इसके अलावा जो है आपका कर्णप्रयाग। कर्णप्रयाग के बाद जो है इसी में ही मेंशन कर रही हूँ मैं, यहाँ पर आपका रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग और देवप्रयाग से निर्मित होती है। ये क्वेश्चन में जरा, अरे यार मैंने यहाँ पर जो है नदियों के नाम लिखने थे, यहाँ पर आपने नदियों के नाम मेंशन करने हैं। यहाँ पर जो है विष्णु प्रयाग में आपके विष्णु गंगा, सॉरी मैंने यहाँ प्रयाग के नाम लिख दिए, विष्णु प्रयाग यहाँ पर लिखना था मैंने, नंदाकिनी। लास्ट में टाइम लिमिटेशन की वजह से जो है कभी-कभी हड़बड़ी मच जाती है, ठीक है, इसको सही कर देती हूँ मैं। विष्णु प्रयाग, नंदाकिनी, पिंडारी या पिंडर नदी, पिंडर, मंदाकिनी और भागीरथी, ठीक है। जल्दीबाजी करने के चक्कर में और ज़्यादा देर हो गई, ठीक है। पंचप्रयाग पांच भिन्न भिन्न नदियों विष्णुप्रयाग, नंदाकिनी, पिंडर, मंदाकिनी, भागीरथी के अलकनंदा में संगम से निर्मित होती हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है अगर आपके 25 वर्ड्स पूरे नहीं हुए तो इन प्रयागों के आप नाम भी आगे मेंशन कर देंगे और इस तरीके से जो है आपका एक क्वेश्चन हो जाएगा। कल इन पांच जो आपके चार आपके टिप्पणी लिखो हैं इनका जो है एक सैंपल मैं यहाँ पर डिस्प्ले करके जो है इनको एक्सप्लेन भी कर दूंगी। अभी टाइम कम था तो जल्दबाजी में जो है ये नहीं हो पाया, तो आप भी इसकी कोशिश कीजिए इसको करने की, और कल जो है दोबारा इसको जो है हम डिस्प्ले कर दूंगी यहाँ पर और एक बार जो है इस पर हम चर्चा कर लेंगे, ठीक है। चलिए, thank you.